जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे इस खबर को देख के शायद आपको परेशानी भी हो, लेकिन सच्चाई से अवगत होना होगा और इसके लिए आपको प्रयास करना होगा। ये बात हम कर रहे हैं नियोजित शिक्षक, यानी कि कहने का मतलब जो छठे चरण में बहाल हुए उनके लिए। वो न्यूज कल ही देख चुके होंगे, लेकिन इस पर हम पृष्ठभूमि पृष्ठभूमि हम तैयार करना चाहेंगे जिससे कि आपको लगे कि मैं क्या बात करने वाला हूँ। 2019 की ये बात हम कर रहे हैं। कब की हम बात कर रहे हैं? 2019। ये हम बात 2019 की कर रहे हैं। कब की? 2019 की बात कर रहे हैं, जब आपको जब आपको छठे चरण आई थी, सिक्स्थ चरण, छठे चरण की बहाली आई और इसमें, इस बहाली में वन टू फाइव की बहाली आई थी, वन टू फाइव, और इसमें डीएलएड और बीएड दोनों शामिल हुए थे। डीएलएड और बीएड दोनों शामिल हुए थे, लेकिन अब पटना हाईकोर्ट का आदेश आया है कि बीएड को बीएड को आप बीएड को आप, ये जो बीएड है इसको नहीं लिया जाएगा, यानी बीएड को बाहर किया जाए। तो ऑलरेडी जो बहाल शिक्षक है, इस बहाली में, ये जो सिक्स फेज है, इस बहाली में लगभग बाईस हजार, बाईस हजार लगभग जो बीएड करके, जो बीएड किए थे और बीएड करने के बाद वन टू फाइव में बहाल हुए, ये आपको भी पता है। लेकिन पटना हाईकोर्ट का आदेश आया कि अब वन टू फाइव को हटाया जाए और इसी सीट पे फिर से रिवर्क किया जाए और बिहार सरकार को, शिक्षा विभाग को आदेश जारी किया गया कि आप जल्द बताएं कि आप कैसे बहाली करेंगे। तो तमाम खबरों पे बने रहने के लिए आपको हम इसका उपाय भी बताएंगे कि आप लोग क्या कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए बहुत दुख हुआ मुझे, दुख इसीलिए हुआ कि हमारे साथ हमारे विद्यालय में भी पढ़ा रहे हैं तो कहीं ना कहीं दुख होता है। एक शिक्षक शिक्षक का नहीं होगा तो दुख होता है। चलिए अब हम बात करने वाले इस पे क्या किया जाए। आप पहले इस न्यूज़ को देखिए। कल मैंने बोला कि पुष्टि मैं नहीं करता हूं, चूंकि कभी-कभी यूट्यूब के दुनिया में डर भी लगता है कि आप लोग जब अच्छा वीडियो बनाते हैं तो आप लोग उल्टा कमेंट कर दीजिएगा। ये दैनिक भास्कर का खबर है, आज का है पटना से। इसमें क्या लिखा है, बिहार में बीएड पास बाईस हजार शिक्षकों को हाई कोर्ट से झटका, कहा कक्षा एक से पांच के लिए योग्य नहीं है। ये पटना हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया। आगे देखिए, इसका उपाय भी हम बताएंगे। एक्सपर्ट व्यू क्या है आपको शिक्षा विभाग ही आपको बता सकती है। हाई कोर्ट से आपको झटका लग चुका है, ये आप जान लीजिए।
यहाँ देखिए, बिहार में बीएड पास शिक्षकों को पटना हाई कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। हाई कोर्ट ने राज्य में नियुक्त बीएड पास शिक्षकों को कक्षा एक से पांच के लिए योग्य नहीं माना है। कोर्ट ने यह भी कहा कि इस आधार पर की गई नियुक्तियों पर सरकार को दोबारा काम करना होगा। कोर्ट के इस फैसले से राज्य के लगभग बाईस हजार से अधिक शिक्षकों की नौकरी पर संकट उत्पन्न हो गया है। उत्पन्न तो हो ही गया और शिक्षक भी परेशान हो गए और परेशानी का सबब एनसीटीई और साथ में बिहार सरकार शिक्षा विभाग है। जब आपको लेना ही नहीं था तो लेकिन लेने के बाद आप आपको साथ देना होगा, <clears throat> नहीं तो ये शिक्षक बर्बाद हो जाएंगे, कितनों का घर उजड़ जाएगा। सभी का परिवार होता है। शिक्षा विभाग से हम आग्रह करते हैं इस पे ध्यान दे। एक बार आपने बीएड को बाहर किया, चलो वो उस, उसका उसने एग्जाम देने के बाद भी आपने बाहर किया, चलो बहाल नहीं थे, लेकिन अब क्या, जिनकी बहाली हो चुकी थी, बहाल थे दो साल से, अब उनको बाहर किया जा रहा है, तो बिहार में शिक्षक कौन बनेगा? अंतरिक्ष से आएंगे क्या? तो हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री साहब से भी कहेंगे आप मुखिया हैं, इसको प्लीज ध्यान में दीजिए। बुधवार यानी बीते दिन बुधवार को मुख्य न्यायाधीश के विनोद चंद्रन तथा न्यायमूर्ति राजीव राय की खंडपीठ ने बुधवार को ललन कुमार यादव तथा अन्य के मामले पर फैसला सुनाया। कोर्ट ने कहा, हम संविधान के अनुच्छेद 141 के तहत सुप्रीम कोर्ट के फैसले से बंधे हैं। यानी सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला सुना दिया कि छब्बीस छह दो हजार अठारह का जो गजट था, नोटिफिकेशन, उसको भी रद्द कर दिया। उसके आधार पर पटना हाईकोर्ट ने यह निर्णय लिया है। राज्य सरकार को भी इसका पालन करना होगा। ये पटना हाईकोर्ट का आदेश है। सुप्रीम कोर्ट इस मामले में पहले ही अपना फैसला सुना चुकी है। दुख तो हुआ था जब बीएड अभ्यर्थी फॉर्म भरे बीपीएससी फर्स्ट फेज में, एग्जाम भी लिया गया, आ, क्या रहा ये आपको भी पता है, इस पर मैं बोलना भी नहीं चाहूंगा। लेकिन अब शिक्षकों के साथ होने वाले हैं, नियुक्त शिक्षकों के साथ होने वाली है, तो कहीं ना कहीं और शिक्षा विभाग को अब अपील में जाना चाहिए। ये एक्सपर्ट का व्यू है, यानी एक्सपर्ट भी होते हैं। ये एक्सपर्ट कौन है भाई? शिक्षा विभाग के पूर्व संयुक्त निदेशक। उनका कहना है ये बचा जा सकता है, बाईस हजार शिक्षकों का घर फिर से उजड़ेगा नहीं, इसके लिए क्या करना होगा? उन्होंने बताया 2018 में एनसीटीई की गाइडलाइन के आधार पर ही बीएड वाले प्राथमिक शिक्षक बने थे। तो 2018 में एनसीटी के अनुसार छह माह का ब्रिज कोर्स करने के बाद ये कक्षा एक से पांच तक में पढ़ाने के लिए योग्य माने गए थे, लेकिन अभी तक ब्रिज कोर्स भी नहीं हुआ है। ये भी दुखद बात है। और शिक्षा विभाग कहाँ सोई हुई थी, या शिक्षा विभाग का चाल था बिहार सरकार का, ना ब्रिज कोर्स करवाओ और उधर सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, ऐसे ही हट जाएंगे। तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि बिहार सरकार इसमें मिली भगत हो। इसको हटाना व्यवहारिक नहीं होगा, विभाग को सुप्रीम कोर्ट में अपील करनी चाहिए, ऐसा आर एस सिंह शिक्षा विभाग के पूर्व संयुक्त निदेशक ने अपना व्यू दिया है। बचने का तरीका अगर फिर भी नहीं होता है तो सौ परसेंट अब लग रहा है कि बीएड को अगर जिस प्रकार से बाहर किया गया है तो जो भी बीएड पास हमारे शिक्षक है वो बिल्कुल अब उनको हटा दिया जाएगा, सौ परसेंट उनको हटा दिया जाएगा। तो अब शिक्षा विभाग इसमें अगर चहल कदमी दिखाती है तो आपका जान बच सकता है। ये आए दिन आप पेपर में भी, आज के पेपर में ऐसा दिया है, तो दुख के साथ आपको कदम आगे बढ़ाना होगा। और यहाँ देखिए, छठे चरण में नियुक्त शिक्षकों के पद नए सिरे से भरने होंगे, ऐसा पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने कहा। क्या कहा? कोर्ट ने कहा कि सरकार ने छठे चरण में कक्षा एक से पांच के लिए जिन बीएड पास उम्मीदवारों की नियुक्ति की है उसे अब नए सिरे से भरना होगा। साफ आदेश है। सरकार को एनसीटी की ओर से वर्ष 2010 में जारी मूल अधिसूचना के अनुसार योग्य उम्मीदवारों को ही नियुक्त करना होगा। राज्य सरकार को यह भी निर्णय लेना होगा कि जो पद रिक्त रहे हैं उनको कैसे भरा जाए। यानी साफ कहा गया कि इसको पहले हटाइए और आप कैसे भरेंगे इस पे जवाब तलब कीजिए, जवाब दीजिए। यानी सरकार से ऐसा नोटिस भेजो कारण भेजा गया है। और वाकई में अभी आप पेपर में देख रहे हैं, शिक्षा विभाग तो टेंशन में भी हो, जिस तरह आप टेंशन में है, बिहार सरकार भी टेंशन में, चूंकि उनको जवाब देना होगा, ये हाईकोर्ट का आदेश है। तो आप टेंशन में तो हैं, लेकिन फिलहाल आप टेंशन में ना हो। इसके लिए जो कदम उठाना होगा शांतिपूर्ण तरीके से, आप लोग ऑलरेडी शिक्षक हैं, तो आप सभी लोग एक, सभी लोग मिलके, सभी शिक्षक मिलके आप उपाय निकालिए और इसके बाद हमेशा आपका हम साथ देते रहेंगे। चूंकि हमारे विद्यालय में भी हमारे साथ के सहयोगी दो साल से शिक्षक हैं, अगर उनके साथ अगर ऐसा होता है तो अड़तीस जिला की बात करते हैं, चूंकि naukari tak से आप सभी परिवार जुटे हुए हैं, तो हमारे जितने भी भाई हैं इस वीडियो को शेयर कीजिए, तभी आपका हम मुहिम में साथ दे सकते हैं। क्योंकि आप सभी का साथ होगा, सबका साथ, सबका विकास और सबका सब बहाल होगा, क्योंकि आपके मुहिम को हम चलाएंगे, तो आपकी साथ की जरूरत है। तो आप धीरज बनाए रखें और इस पे काम करते रहें। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिससे कि आपको काम आवे, है ना। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।